नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आपके सुबह सुबह के पावन वेला में। मैं हूं आपके साथ Acharya Santoshi और देख रहे हैं आप अपना दिव्य कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह। हाजिर है पूरे दिन का हाल लेकर के, राशियों का हाल लेकर के, भाग्य फल लेकर के, भविष्य फल लेकर के, भविष्यवाणी लेकर के। कैसा है आपका फल आज का, खट्टा, मीठा या नमकीन, ये तो बताएंगे हम, बस थोड़ा सा इंतजार करिएगा। इसके अलावा किसी एक खास मेल पर हम चर्चा करेंगे, किसका मेल सेलेक्ट हुआ। अगर आपने मेल भेजा है तो बस आप इंतज़ार करिएगा, पूरे दिन का हाल हम बताएंगे। और मेल जिसका सेलेक्ट हुआ है उसके समस्त प्रश्नों का उत्तर आज हम आपको दे देंगे, किस प्रकार से आज का पूरा दिन आपका बीतेगा और एक खास भाग्याक्षर कैसे आपके दिन को शुभ बनाएगा। इंतज़ार करिएगा। आइए शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष त्रयोदशी तिथि, दिनांक 4 सितंबर 2017, दिन सोमवार। दोपहर त्रयोदशी के बाद चतुर्दशी लग जाएगा दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट के बाद, और रात तक चंद्रमा मकर राशि में केतु के साथ रहेगा। नक्षत्र रहेगा श्रवण, और इन्हीं ग्रहों पर आधारित रहेगा पूरे दिन का हाल, अर्थात आपका राशिफल, आपका भविष्यफल। तो चलिए बताते हैं पूरे दिन के हाल के विषय में, अर्थात पूरा दिन आपका कैसा बीतने वाला है ये हम आपको बताते हैं। और इसके अलावा आज की सक्सेस की लेना ना भूलिएगा, आपका पूरा दिन कैसा जाएगा इसके लिए आज की खास सक्सेस की भी हम बताने वाले हैं। लेकिन पहले जान लेते हैं प्रत्येक ग्रहों की स्थितियां हैं कैसी। सूर्य, मंगल और बुध लग्नस्थ, अर्थात सूर्योदय के समय लग्न में सिंह राशि में, बृहस्पति द्वितीय भाव में कन्या राशि का, शनि वृश्चिक राशि में है, चंद्र केतु मकरस्थ रहेंगे और शुक्र राहु कर्कस्थ रहेंगे। मेष वालों के लिए आज का पूरा दिन कैसा बीतेगा, अब बारी आ गई इसकी। बिल्कुल एनर्जी के साथ अब आपको पूरे दिन के लिए लग जाना है। बिल्कुल सुबह हुआ है, सवेरे की वेला, रक्त वर्णिम सूर्य का उदय, लाल लाल लालिमा सूर्योदय, और उस समय आपको आपकी खास सक्सेस की मिल जाए तो क्या पूछना। मेष वालों के लिए आज सप्ताह का शुभारंभ बहुत कुछ देने वाला है। हर प्रकार से जीत हासिल होगी, कई क्षेत्रों में आप जीतेंगे। आज बहुप्रतीक्षित कार्य आपका बन जाएगा। पिता के स्वास्थ्य की कुछ चिंता आपको सता सकती है, लेकिन वो भी शाम तक आप उसमें भी जीत हासिल कर लेंगे, क्योंकि दसम भाव में आपके चंद्र केतु एक साथ बैठे हैं।
शुभ रंग आपके लिए आज बादामी रहेगा और भाग्य साथ देगा छियासठ प्रतिशत। वृषभ राशि, विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति रहेगी। नई यात्रा कर सकते हैं, यात्रा में आपको फायदा भी होगा। व्यापार के लिए दिन बिल्कुल ठीक है, व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत उत्तम दिन रहेगा। मित्रों के साथ कुछ बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। शुभ रंग आपके लिए बादामी, माफ कीजिएगा, शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी रहेगा वृषभ के लिए और भाग्य साथ देगा पैंसठ प्रतिशत। मिथुन राशि, द्वितीय भाव में शुक्र राहु की स्थिति, अचानक से आप तैश में आके किसी को अपशब्द बोल सकते हैं। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, वाणी को बहुत सौम्य बनाइएगा। अभी कल ही लाइव शो में हमने बताया था कि वाणी कैसी होनी चाहिए, ध्यान दीजिएगा। शुभ रंग मिथुन राशि वालों के लिए सफेद रहेगा, भाग्य साथ देगा छिहत्तर प्रतिशत। कर्क राशि, परिवार में विघटनकारी स्थितियां पैदा हो रही हैं। देखिए किसी का हस्तक्षेप हो रहा है आपके परिवार में, फोकस करिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि वो हस्तक्षेप स्थिति को और विकराल रूप बना दे। विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक रहेगा, यात्रा अवॉइड करिएगा। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत बहत्तर। सिंह राशि, मजबूत स्थिति, प्रेम प्रसंगों में सार्थकता होगी, शादी तय होने की संभावना प्रबल है, प्रशासनिक कार्यों में जीत हासिल होगी, मजबूत समय चल रहा है, कैश कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। कन्या राशि, शादी के योग्य लोगों के लिए खुशखबरी, मिठाई बांटने का दिन, देवगुरु को याद रखिएगा। बाहर घूमने का कार्यक्रम बन सकता है, धार्मिक यात्रा भी संभावित है, मांगलिक कार्य परिवार में हो सकता है। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत बासठ। तुला राशि, वाणी में आज कर्कशपन दिखेगा, जल्दीबाजी घातक है, कुछ विचार करके फिर कदम आगे बढ़ाइएगा। धन संपदा की प्राप्ति होगी। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी और भाग्य साथ देगा साठ प्रतिशत। वृश्चिक राशि, क्रोध पर नियंत्रण रखिएगा, गालियां न दीजिएगा किसी को, शांत रहिएगा। आज स्थितियां कई बार आपके विरुद्ध हो जाएंगी कि आपको उकसाया जाएगा, आप गाली दो, आप अग्रेसिव हो जाओ, आप, आप डोमिनेट करो। कार्य क्षेत्र में सौम्यता बनाए रखें, हो सके तो आज छुट्टी मार दीजिए। शुभ रंग वृश्चिक राशि वालों के लिए आज काला है, भाग्य साथ देगा सत्तर प्रतिशत। धनुराशि, माता पिता के साथ आज कुछ अच्छा करेंगे आप, उनका आशीर्वाद आपके साथ रहेगा। देवगुरु भी आप पर आज मेहरबान है। प्रमोशन की बात कर सकते हैं, बॉस आज आपसे प्रसन्न रहेगा, थकावट भरा दिन रहेगा। हर प्रकार से आप आज जीत रहे हैं। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। मकर राशि, हम्म, कुछ मामले ऐसे हैं जहां पर शक हो रहा है, उसको आप दस बार विचार करिए और फिर शक करिएगा। अपने परिवार पर, खासतौर पर अपने पति पत्नी, पति और पत्नी, आपसी तालमेल को विचार करके, सोच करके फिर कदम बढ़ाए, बेहतर रहेगा।
शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी रहेगा और भाग्य साथ देगा उनसठ प्रतिशत, फिफ्टी नाइन। कुंभ राशि, विदेश से खुशखबरी मिलने वाली है। शाम तक का इंतजार करें, पाँच बजे के बाद कुछ खास होने वाला है। बाहर का भोजन अवॉइड करिएगा, अन्यथा पेट में गुड़गुड़ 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 होगा, तो उस पर आपको फोकस करना है। प्रपोज मत करिएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत पैंसठ। मीन राशि, देवगुरु की कृपा से आज आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा। मजबूती के साथ कदम आप आगे बढ़ाएंगे। कार्यक्षेत्र के लिए दिन बिल्कुल ठीक है। क्रोध पर नियंत्रण रखना है। भाई और बहन में जो मनमुटाव की स्थिति चल रही थी आज शांत हो जाएगी। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर। ऐसे लोग जिनका जन्मदिन है, अर्थात जिनका जन्मदिन चार सितंबर को है, बहुत बहुत Happy Birthday, खूब सारी शुभकामनाएं, खूब सारी बधाइयां। परमात्मा आपको खूब स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, बहुत सारा आशीर्वाद। आपके दोस्त का जन्मदिन होगा तो ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। This is the gift. हाँ, ये उपहार दे दिया भाई, वो तैयार हो जाए पूरे साल के लिए। तो साल बीतेगा कैसा चार सितंबर वालों का, आइए बताते हैं। विदेश खूब जाएंगे, खूब जाएंगे, कई बार जाना होगा। विदेशी मेहमानों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। अगर आप विदेश जाते हैं और आप सिंगल जा रहे हैं तो आप मिंगल होके निकलेंगे, अर्थात वहां पर प्रेम संबंधों की स्थापना हो सकती है। नेत्र दोष परेशान कर सकता है। अक्टूबर नवंबर से लेकर फरवरी तक का समय यवर बेस्ट है। ननिहाल पक्ष से कुछ बैड न्यूज मिल सकता है अगर आप चार सितंबर को पैदा हुए हैं इस वर्ष। कुछ bad news from maternal side. माता के स्वास्थ्य की चिंता सता सकती है, माँ का, माँ से दूरी बढ़ सकती है, बशर्ते माँ सिक्सटी प्लस हो। पति पत्नी में भी कुछ वैमनस्य आएगा, किसी तीसरे का हस्तक्षेप हो सकता है। शुक्र राहु साथ में बैठे हैं आपके वर्षफल में बारहवें भाव में। पति पत्नी जो चार सितंबर को पैदा हुई हैं वो फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन हो सकता है, आपका ट्रांसफर हो सकता है, आप परिवार से कुटुंब से दूर जा सकते हैं या जा सकती हैं। उपाय क्या करें पूरे वर्ष को महाशुभ करने के लिए, आइए बता देते हैं। किसी हनुमान मंदिर से सिंदूर लाइए और मंगलवार को इसी से अपने नाभि पर टीका कर लीजिएगा। बस बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। चलिए अब बताते हैं आप लोगों का खास दिव्य अक्षर, भाग्याक्षर, लकी अक्षर। मेष के लिए ता है, वृषभ के लिए का, मिथुन के लिए जा अक्षर, कर्क के लिए डा, सिंह राशि के लिए ना अक्षर, कन्या के लिए पा, तुला के लिए भाग अक्षर और वृश्चिक के लिए री। धनु राशि के लिए छोटा ऊ अक्षर, मकर के लिए खा, कुंभ राशि के लिए छा अक्षर और मीन के लिए धा। ये आपके खास अक्षर हैं। इसे आप अपने पास एक चौकोर सफ़ेद सादे कागज पर लिखिए, लाल रंग की स्याही से अपने पॉकेट में रखिए। कल का अक्षर दो भागों में करके पृथ्वी पर कहीं वृक्ष के नीचे डाल दीजिएगा। अब सक्सेस की एक ऐसी कुंजी जो आपके सफलता के दरवाजों को खोल देती है, आपके रास्तों को प्रशस्त करती है, सक्सेस की। आइए नोट कर लीजिएगा। एक सफेद धागा अपने उल्टे पांव के अंगूठे में बांधिए और फिर आप अपने घर से प्रस्थान कर लीजिए। बस शाम को उसे खोलकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। आप लोग की धड़कनों को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए आ गया वो सेगमेंट जिसे कहते हैं लकी विजेता। आइए जानते हैं आज के खास मेल जिसको हमने सेलेक्ट किया है। लकी विजेता है आज की वैशाली डोले, धामन गांव, महाराष्ट्र से। बहुत शुभकामनाएं, बहुत बधाइयां। आपका मेल सेलेक्ट हुआ है। आपका मेल देखा तो मैं इतना द्रवित हुआ कि मुझे लगा कि वाकई आप ही वो महिला हैं, आप ही वो लड़की हैं जिसके मेल को परमात्मा सेलेक्ट होने के लिए भेजा था। बहुत नीड है आपको। आपका मेल कुछ यूं है। नाम वैशाली, जन्मदिन सात पाँच उन्नीस सौ चौहत्तर, समय करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट सवेरे, स्थान धामनगांव, महाराष्ट्र। मेल है पंद्रह, पहली शादी टूट चुकी है, एक पंद्रह साल की बेटी, उसका भी नाम आपने बताया ख्याति, अट्ठारह नौ दो हज़ार दो नागपुर का जन्म है, नौ बजकर पंद्रह मिनट सवेरे। बिटिया को हमारा बहुत आशीर्वाद। दूसरी शादी अट्ठारह दस दो हज़ार बारह को संतोष जाधव नाम से हुई। बड़े बाप रे बाप, हमारा ही नाम है। और उनका भी जन्मदिन आपने दिया है, मुंबई में जन्मदिन उनका है। आपसी कलह के कारण दूसरी शादी के बाद भी साथ नहीं रहते, लेकिन अब कुछ विपरीत परिस्थितियों के कारण बेटी को साथ लेकर मुझे दूसरे पति के साथ रहने जाना पड़ेगा, तो क्या ये सही होगा? साथ ही कोई उपाय बताइए। वैशाली जी, कुंडली आपकी बन चुकी है और सात मई उन्नीस सौ चौहत्तर दस बजकर पैंतालीस मिनट सवेरे, धामन गांव, नहीं ले रहा था मैंने, मुंबई डाला है। तो मिथुन लग्न आपका आया है और वृश्चिक राशि है। आपके जन्मांक में पति सुख नहीं है। आप जाएंगी तो बहुत सारे समझौते करने पड़ेंगे। बिटिया बड़ी हो रही है, ख्याति अब पंद्रह साल की हो गई है, तो मैं अपने ज्योतिषीय ज्ञान से और आपकी दशाओं के आधार पर पूर्णतया मना करूंगा कि आप ना जाएं तो बेहतर है।
बेटी के साथ स्वावलंबी बनिए, कुछ आप उद्यम करिए, मायके का सपोर्ट लीजिए, किसी रिश्तेदार का सपोर्ट लीजिए और कुछ स्वावलंबी बनिए, अपने दम पर काम करिए, बेटी को उत्तम संस्कार, उत्तम शिक्षा दीजिए। उपाय के तौर पर नवंबर तक केतु की महादशा है। ज्येष्ठ कृष्ण प्रतिपदा का जन्म, विशाखा नक्षत्र, मंगलवार का दिन, केतु की महादशा जब तक है तब तक आप सुंदरकांड का पाठ हर रोज सूर्यास्त के बाद जरूर करिएगा। वृश्चिक राशि है, चंद्रमा राहु का ग्रहण दोष है, तो सफेद धागे वाला एक उपाय हमने दिया है, सर्च करके आप उसे कर लीजिएगा, उससे एडवांटेज आपको जरूर मिलेगा। भाइयों बहनों, आप भी मेल कर सकते हैं astro dot appointment at Gmail dot com पर, किस्मत साथ देगी तो आपका मेल सेलेक्ट हो सकता है। फिलहाल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अच्छी जानकारी लोगों तक पहुंचाइए, हमारे इस चैनल को एक क्रांति की तरह वायरल करिए, खूब लोगों को जोड़िए, अच्छी अच्छी जानकारियाँ पाइए। देखते रहिएगा ज्योतिष दिशा सत्य की राह, और हाँ, इंतज़ार करिएगा उस खास स्पेशल वीडियो का जो आप तक बस थोड़ी देर में पहुंचने वाला है। नमस्कार, श्री राधे।
Acharya Santoshi ji के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। तीन और चार और पाँच सितंबर मुंबई, नौ और दस सितंबर कोलकाता, बाईस सितंबर जयपुर, तेईस और चौबीस सितंबर इंदौर, एक और दो अक्टूबर नागपुर, दस और ग्यारह अक्टूबर अहमदाबाद, छब्बीस और सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर पटना, उनतीस और तीस अक्टूबर लखनऊ।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.